ऐसे संकेत कि आपकी तीसरी आंख देखना शुरू कर रही है। हालांकि इसे अब पीनियल ग्रंथि के रूप में जाना जाता है, लेकिन सदियों से अलौकिक के उत्साही लोगों के लिए इसे तीसरी आंख के रूप में जाना जाता है। एक, आपके सिर में बढ़ता दबाव। ये तीसरी आंख खुलने का सबसे आम लक्षण है। आपको अपनी बाहों के बीच दबाव बढ़ता हुआ महसूस होने लगेगा। ये सिर्फ धड़कन या माथे के बीच में किसी चीज के फैलने का तीव्र एहसास हो सकता है। पर आध्यात्मिक विशेषज्ञ आपको इसके बारे में चिंता न करने की सलाह देते हैं, क्योंकि यह पूरी तरह से सौम्य है और समय के साथ गायब हो जाएगा। वे ये भी कहते हैं कि यह कहीं से भी आ सकता है और आपके माथे पर गर्माहट का एहसास होना जैसे कि कोई छू रहा हो, ये काफ़ी सामान्य है। इसलिए जब ऐसा हो तो घबराएं नहीं। दो, दूरदर्शिता। आप भविष्य की घटनाओं के बारे में पहले से ही अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। यह आपके पेट में होने वाली एक छोटी सी हलचल हो सकती है जो आपको सचेत करती है कि कुछ होने वाला है। इस भावना या अंतर्ज्ञान को नज़रअंदाज न करें और इसे आगे बढ़ने का मार्गदर्शन करने दें। ये पहली बार में डरावना लग सकता है, लेकिन जिस क्षण आपको एहसास होगा कि यह शक्ति पूरी तरह से आपके द्वारा नियंत्रित है, आपके लिए इसे रास्ता दिखाने देना आसान हो जाएगा।
तीन, प्रकाश के प्रति संवेदनशीलता। जैसे जैसे आपकी तीसरी आंख फैलती है, आप पाएंगे कि आप प्रकाश के प्रति अधिक संवेदनशील होते जा रहे हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि आप सचमुच दुनिया को एक नई रोशनी में देख रहे हैं। आप रंगों के विभिन्न रंगों को अधिक स्पष्ट रूप से देख पाएंगे। कुल मिलाकर दृष्टि और प्रकाश से जुड़ी हर चीज़ बेहतर होगी। आपको लग सकता है कि ध्रुवीकृत धूप का चश्मा इसमें मदद करता है। चार, क्रमिक परिवर्तन। चूंकि आप अपने आध्यात्मिक स्व के साथ अधिक तालमेल में हैं, इसलिए आप दुनिया के बारे में अपने नए दृष्टिकोण का लाभ उठाएंगे। आप पाएंगे कि आप अधिक शांत, अधिक क्षमाशील और प्रेमपूर्ण हैं।
ये परिवर्तन आपके आहार को भी प्रभावित कर सकते हैं क्योंकि आप अपनी तीसरी आंख को साफ रखने के लिए प्रसंस्कृत खाद्य पदार्थों से दूर रहेंगे। हो सकता है कि आपको इन अच्छे परिवर्तनों का कोई कारण न मिले, लेकिन निश्चिंत रहें कि यह आपकी अंतर्ज्ञान और आध्यात्मिक शक्तियां हैं जो आपको स्वस्थ जीवन विकल्पों के लिए मार्गदर्शन कर रही हैं। इन परिवर्तनों पर नजर रखें क्योंकि वे ये सत्यापित करने का एक निश्चित तरीका है कि आपकी तीसरी आंख वास्तव में फैल रही है।
पाँच, शक्तियों का प्रकटीकरण। आम धारणा के विपरीत सक्रिय तीसरी आंख वाले लोगों में मानसिक शक्तियां प्रकट होना असामान्य नहीं है। टेलीपैथी और दिव्य दृष्टि इसके दो सबसे प्रमुख उदाहरण हैं। चाहे यह आपके लिए कितना भी अपरिचित क्यों न हो, आपको चिंता नहीं करनी चाहिए। अपनी शक्तियों को अपनाएं और उनका पोषण करें।
छह, प्रत्यक्ष से परे देखना। हालाँकि हर किसी से ज़्यादा जानना और देखना बोझिल हो सकता है, लेकिन आपकी तीसरी आंख आपको आधे अधूरे झूठ और चमकदार नारों को पहचानने में सक्षम बनाएगी। एक ऐसा रेस्टोरेंट जो खाने पीने की सभी तरह की चीज़ें उपलब्ध कराता है, आम लोगों को लुभा सकता है, लेकिन आपके लिए ये ज़रूरत से ज़्यादा खाने के लिए आमंत्रण जैसा होगा। विचारों की यह स्पष्टता आपको सही निर्णय लेने में मदद करेगी। सात, स्वयं के प्रति बढ़ी हुई अनुभूति। यह अंतिम संकेत ऐसा है जिस पर बहुत से लोग ध्यान भी नहीं देते। एक खुली तीसरी आंख आपके भीतरी आत्मबोध को बढ़ाएगी। इसलिए खुद को रुचियों, पसंदों और नापसंदों वाले एकमात्र व्यक्ति के रूप में परिभाषित करने के बजाय आप खुद को ब्रह्मांड के एक हिस्से के रूप में सोचेंगे। आत्मबोध में यह वृद्धि आपको किसी और के बजाय खुद पर अधिक भरोसा करने में सक्षम बनाएगी और आपको वह सफल जीवन प्राप्त करने देगी जिसका आपने हमेशा सपना देखा है।
सक्रिय तीसरी आंख के संकेतों का अनुभव करना भ्रामक और यहाँ तक कि बिल्कुल डरावना भी हो सकता है यदि आप नहीं जानते कि उनसे कैसे निपटना है। ध्यान और शांत करने वाली गतिविधियां जो आपको अपने आध्यात्मिक स्व के साथ गहरा संबंध बनाने देती हैं, आपकी सबसे बड़ी संपत्ति होंगी। आप जो भी रास्ता चुनें, हमेशा याद रखें कि ये सभी अभिव्यक्तियां एक आशीर्वाद हैं जिन्हें आपको अपनाना चाहिए, छिपाना नहीं चाहिए। पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।